So finally most awaited smartphone India में लॉन्च हो गया, जो कि oneplus 11, जिसका हम लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे थे कि कब लॉन्च होगा, कब लॉन्च होगा, teaser आ रहा है, लीक्स आ रहे हैं, तो आखिरकार आज इंडिया में oneplus 11 लॉन्च हो गया। इसी oneplus 11 के बारे में हम जानने वाले, देखने वाले पूरे डिटेल फीचर्स, इसमें हमें क्या नए देखने को मिलता है, नई कैमरा डिजाइन, नए कैमरा सेटअप, नए फीचर्स, सभी के सभी जानकारी हम आज के वीडियो में जानने वाले। तो जो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग और बढ़िया होने वाला है। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे मेरे आने वाले हर का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहता है, और लाइक करके ऐसा अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखें। तो चलिए आज की इस नई और इंटरेस्टिंग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। डिज़ाइन और लुक की अगर अभी हम बात करें तो oneplus ने इस बार अपने नए oneplus 11 smartphone में अलग ही डिज़ाइन ट्राई किया। मतलब जैसे कि यहाँ पर हम बैक में देखें तो यहाँ पर हमें सर्कुलर शेप डिज़ाइन में यहाँ पर हमें ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलता है, और फ्रंट में हमें पंच होल डिज़ाइन में सिंगल फ्रंट सेल्फी कैमरा मिलता है, जिससे हम बड़े बड़े फोटोज़, बड़े बड़े वीडियोस आसानी से निकाल सकते हैं। और जो डिज़ाइन यहाँ पर दिए गए वो भी अलग और यूनिक इस बार प्रोवाइड किए गए। फ्रंट और बैक में हमें यहाँ पर कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन मिलता है, जिससे हम इसे बड़ा तरीके से यूज़ कर सकते हैं, जिससे हमें इसकी जो फील है वो एकदम प्रीमियम यहाँ पर मिल जाती है। और हमें यहाँ पर एल्यूमिनियम फ्रेम का प्रोटेक्शन यहाँ पर साइड में देखने को मिलता है, जो कि बहुत ही बढ़िया और, और ज़्यादा प्रीमियम फील हमें इस स्मार्टफोन में देता है। और यहाँ पर अगर हम बाजू ओवरऑल बॉडी की अगर हम बात करें तो यहाँ पर हमें ऑन ऑफ जो साइलेंट बटन रहता है, जो oneplus के हर स्मार्टफोन में यहाँ पर मिलता है, वो इसमें भी हमें मिल जाता है, जिससे हम इजीली साइलेंट से निकाल सकते हैं, साइलेंट पर भी डाल सकते हैं, वॉल्यूम रॉकर मिलता है और फिंगरप्रिंट सेंसर है, जो बाकी की सिक्योरिटी है वो इनबिल्ट हमें यहाँ पर इजीली देखने को मिलती है, जिससे हम इस स्मार्टफोन को एकदम बढ़िया से और आसानी से यूज कर सकते हैं। oneplus ने इस बार अपने नए स्मार्टफोन oneplus 11 में डिस्प्ले क्वालिटी को बहुत ही बड़े तरीके से इंप्रूव किया है। इसमें हमें 6.7 इंच का एमोलेड डिस्प्ले मिल जाता है, जो कि बहुत ही बढ़िया और बड़ा डिस्प्ले यहाँ पर हमें मिलता है, जिससे जो डिस्प्ले क्वालिटी, जो पिक्चर क्वालिटी, जो परफॉर्मेंस है डिस्प्ले का, वो भी बहुत ही बढ़िया और नेक्स्ट लेवल यहाँ पर हमें मिल जाता है। साथ ही यहाँ पर हमें एच डी आर टेन का भी सपोर्ट मिलता है, जो कि एच डी आर टेन प्लस साथ ही यहाँ पर हमें मिल जाता है, जिससे हम इजीली डिस्प्ले क्वालिटी एकदम नेक्स्ट लेवल यहाँ पर एंजॉय कर सकते हैं। डॉल्बी विजन का भी यहाँ पर हमें इजीली सपोर्ट मिलता है, जिससे जो पिक्चर क्वालिटी, जो फ़ोन की डिस्प्ले क्वालिटी एकदम बेस्ट और नेचुरल यहाँ पर हमें देखने को मिल जाती है, जिससे ओवरऑल जो यूजिंग इंटरफेस है वो भी बहुत ही नेक्स्ट लेवल और यहाँ पर बढ़िया हमें मिल जाता है। गेमिंग को हम इस स्मार्टफोन में एकदम बेस्ट और बड़े तरीके से एंजॉय कर सके, इसलिए oneplus 11 में हमें oneplus की ओर से 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है, जो कि बहुत ही बढ़िया और बेस्ट रिफ्रेश इस स्मार्टफोन के बन जाता है। स्पेशली जो गेमिंग लवर्स है, जो गेम खेलना पसंद करते हैं, हाई एंड ग्राफिक्स जैसे कि बैटल रॉयल गेम हो सकते हैं, रेसिंग गेम हो सकते हैं, या एक्शन गेम हो सकती है, एडवेंचरस गेम हो सकते हैं, इन सारे गेम्स को हम इजीली एंजॉय कर सके, इसलिए 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट बहुत ही बढ़िया और बेस्ट है। इसमें आप easily high end graphics game भी खेल सकते हैं, ultra H D, H D, ऑटो ब्राइटनेस कंट्रोल, ऐसे बहुत सारे फीचर्स यहाँ पर हमें ईजिली देखने को मिलते हैं, जो कि बहुत ही बड़े हमें गेमिंग का एक्सपीरियंस करते हैं। और बहुत सारे फीचर्स यहाँ पर गेमिंग के लिए भी हमें इनबिल्ट मिल जाते हैं, जिससे हमारा जो गेमिंग का एक्सपीरियंस है बहुत ही नेक्स्ट लेवल यहाँ पर चला जाता है। हम oneplus को ईजिली और बड़े तरीके से इस्तेमाल कर सके, इसलिए इसमें हमें स्नैपड्रैगन का एट जनरेशन 5G प्रोसेसर मिलता है, जो कि एक स्मार्टफोन के लिए बहुत ही बेस्ट और बढ़िया प्रोसेसर बन जाता है, क्योंकि एक 5G smartphone है इसलिए हमें इसमें प्रोसेसर भी 5G मिल जाता है। और साथ ही यहाँ पर हमें एंड्रॉइड 13 के ऑपरेटिंग सिस्टम के अलावा यहाँ पर हमें ऑक्सीजन OS 13 का भी सपोर्ट इजीली मिलता है, जो कि सबका मन पसंदीदा चीज़ यहाँ पर oneplus में होता है, जो कि ऑक्सीजन OS यहाँ पर एंड्रॉइड पर बेस्ड होता है, जहाँ पर हमें oneplus की ऑपरेटिंग सिस्टम मिल जाती है, जहाँ पर हम ईजिली बहुत ही बड़े बड़े फीचर्स, बहुत ही बड़े बड़े चीज़ें आसानी से कर सकते हैं और बहुत ही बड़े तरीके से इस स्मार्टफोन को एंजॉय कर सकते हैं। Oneplus 11 की अगर कैमरा क्वालिटी या कैमरा सेटअप की यहाँ पर हम बात करें, जो कि सबका मन पसंदीदा एरिया होता है, यहाँ पर हमें ट्रिपल कैमरा सेटअप मिल जाता है, जो कि 50 megapixel plus 32 megapixel plus 48 megapixel, ऐसा ट्रिपल कैमरा सेटअप यहाँ पर हमें oneplus 11 में मिल जाता है, जो कि 2x ऑप्टिकल जूम सपोर्ट के साथ यहाँ पर मिल जाता है। मतलब यहाँ पर हमें जूम में भी बढ़िया क्वालिटी मिल जाती है। और साथ ही फोटोग्राफी की जो बात करें, जो स्पेशल फीचर इस बार oneplus ने अपने नए स्मार्टफोन सीरीज या जो स्मार्टफोन है oneplus 11 उसमें इंट्रोड्यूस किया, जो कि है हैसलब्लेड कलर कैलिब्रेशन, जो कि स्पेशली फोटोग्राफी के लिए इस बार नया फीचर इन्होंने इंट्रोड्यूस किया, जिससे हम जब भी फोटो खींचते हैं तो एकदम नेचुरल क्वालिटी इस बार इस फोटो फीचर की मदद से इंप्रूव होने वाली, जिससे जो फोटो के कलर्स है वो एकदम बेस्ट और बड़े यहाँ पर देखने को मिलने वाले। मतलब जो कैमरा फीचर्स है वो एकदम नेक्स्ट लेवल यहाँ पर होने वाले। वीडियो में भी हम एट के वीडियो ईजिली रिकॉर्ड कर सकते हैं। फ्रंट की अगर बात करते हैं, यहाँ पर हमें 16 मेगापिक्सल का पंच होल डिजाइन के साथ सिंगल कैमरा यहाँ पर हमें फ्रंट में मिल जाता है, जिससे हम बड़े बड़े फोटोज, बड़े बड़े वीडियोस, बड़े बड़े सारी चीज़ें कर सकते हैं। और बाकी जो सारे कैमरा फीचर्स है वो हमें यहाँ पर इसमें ईजिली इनबिल्ट देखने को मिलते हैं, जिससे हम अलग अलग मोड्स में अलग अलग कैमरा फीचर्स इस्तेमाल करके कैमरा का जो फीचर है वो बहुत ही बड़ा तरीके से यहाँ पर एंजॉय कर सकते हैं। oneplus 11 स्मार्टफोन को हम ज़्यादा देर तक और बड़े तरीके से यूज़ कर सके, इसलिए इसमें हमें 5000 थाउजेंड का बैटरी बैकअप मिलता है और साथ ही 100 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट यहाँ पर हमें मिल जाता है, जो कि बहुत ही बढ़िया और बड़ा फास्ट चार्जिंग सपोर्ट इस बार oneplus में हमें इसमें प्रोवाइड किया है, जो कि क्विकली स्मार्टफोन को आसानी से चार्ज कर जाता है और क्विकली हम इसे बड़े तरीके से यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही बड़े तरीके से हम इसमें सारी चीज़ें कर सकते हैं, वीडियो का ग्राफिक का भी मज़ा ले सकते हैं, म्यूज़िक का मज़ा ले सकते हैं, जो चाहे आप इजीली कर सकते हैं। ओवरऑल जो पैकेज इस बार oneplus ने प्रोवाइड इसमें किया है बहुत ही बेस्ट और बढ़िया प्रोवाइड किया है। यहाँ पर अगर हम कलर की बात करें तो यहाँ पर हमें दो ऑप्शन मिलते हैं, जो कि ब्लैक और ग्रीन यहाँ पर हमें मिल जाते हैं, जिससे आप दोनों में से कौन सा भी अपना मनपसंद कलर ऑप्शन इजीली चूज कर सकते हैं। और साथ ही ऑफिशियली इसकी प्राइस के बारे में बात करें तो यहाँ पर हमें oneplus 11 की प्राइस fifty six thousand nine hundred नाइन्टी नाइन रुपीज़ मिलते हैं, जो कि बहुत ही बेस्ट और बड़े यहाँ पर हमें ऑफर करते हैं, जो कि एक ट्रू पैकेज यहाँ पर हमें oneplus की ओर से देखने को मिलता है, जो कि बहुत ही बढ़िया फीचर्स यहाँ पर हमें प्रोवाइड करता है। तो फिलहाल आज की वीडियो में इतना है। मुझे उम्मीद है आपको ये oneplus 11 रिलेटेड इंफॉर्मेशन पसंद आओगी। अगर आपका इस वीडियो के बारे में कोई भी सुझाव तो नीचे आप comment सेक्शन में लिख सकते हैं। अगर आपने इस वीडियो को लाइक या शेयर नहीं किया तो वीडियो को लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए, साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं हमेशा आपके लिए ऐसे ही नए नए वीडियोस लाता रहता हूँ। तो जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, tata, bye bye.